Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे चावल से आटे से काफ़ी ज़्यादा हेल्दी नाश्ता, जो कि काफ़ी ज़्यादा टेस्टी तो होगा ही और हेल्दी भी है, क्योंकि हमने इसमें ढेर सारी सब्जियों का इस्तेमाल किया है, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। और ये चावल के आटे से बना है तो चावल का आटा भी हेल्दी होता है। और इसको हम बहुत ही कम तेल में बनाएँगे और बहुत ही आसान है इसको बनाना। तो जब भी आपको कभी अच्छा नाश्ता खाने का मन करे तो आप इसको बना सकते हैं। झटपट से इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बहुत जल्दी ये बन के तैयार हो जाता है। आप इसको सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं, शाम को शाम के नाश्ते में बना सकते हैं, इसको बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ हमने लिया है ढाई सौ ग्राम चावल का आटा, इसको हमने छान कर ले लिया है। और ये है कुछ सब्जियाँ जिसमें मैंने दो गाजर लिया है, एक शिमला मिर्च और ये एक चुकंदर है। तो गाजर और चुकंदर को तो हमने कद्दूकस कर लिया है और शिमला मिर्च को हमने ऐसे बारीक काट लिया है। एक टमाटर है, एक प्याज है और दो हरी मिर्च है। टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च को हमने बारीक काट लिया है और गाजर और चुकंदर को इसमें हमने कद्दूकस कर लिया है। इसमें आप आप चाहे तो और भी कोई सब्ज़ी डाल सकते हैं जो भी आपको पसंद हो, लेकिन ध्यान रहे कोई कड़वी सब्ज़ी ना डालें। तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे नमक। नमक स्वाद अनुसार डालना है, तो एक छोटी चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और ये है आधी छोटी चम्मच अजवाइन, इसको हम क्रश करके डालेंगे। थोड़ा सा कसूरी मेथी, इसको भी हम क्रश करके डालेंगे। अजवाइन जो है ये नाश्ते में डालने से या किसी भी चीज़ में अगर आप डालते हैं तो ये आपको पचाने में जो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। और ये है एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स, तो कोई भी ऑयली खाना है उसमें अजवाइन डालना चाहिए। और ये है आधी छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं है, बेकिंग पाउडर है, ये आधी छोटी चम्मच हमने डाला है। और ये हमने आधी छोटी चम्मच चाट मसाला डाला है, इससे काफ़ी अच्छा सा टेस्ट आता है। तो पहले हम सारी चीज़ों को सूखा ही मिक्स कर लेंगे, इसके बाद इसमें हम सारी सब्जियों को डाल देंगे।
इसको बनाना जो है काफ़ी ज़्यादा इजी है और काफ़ी ज़्यादा ये हेल्दी भी है। अगर आपके बच्चे जो है हेल्दी फ़ूड नहीं खाते हैं तो आप इसको बना करके खिला सकते हैं। तो सारे चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो हमने पानी जो है यहाँ पर पूरा उबला हुआ पानी लिया है, तो आपको पूरा हॉट वाटर ही डालना है इसमें। और हमने पानी इसमें 700 ग्राम लिया है डालने के लिए। जैसे 250 ग्राम पानी है तो उसका तीन गुण, ढाई सौ ग्राम आटा है तो उसके तीन गुना आपको पानी लेना है। आटे से तीन गुना पानी लेना है आपको। ये चावल का आटा है तो ये काफ़ी ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है। और थोड़ा थोड़ा करके हम डालते जाएंगे और इसको हम मिक्स करते जाएंगे। जैसे हम पकौड़े बनाते हैं उसी तरीके से इसका जो है बैटर तैयार करना है। तो अच्छे से हम इसको मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसको हम ढक करके आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप इसको एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं। तो मैं यहाँ इसको आधे घंटे के लिए छोड़ देती हूँ। तब तक क्या होगा, आटा जो है काफ़ी अच्छे से फूल जाएगा और सॉफ्ट भी हो जाएगा। तो हमने यहाँ इसको आधे घंटे के लिए रखा था और आटा हमारा पहले से अच्छा सॉफ्ट हो गया है और फूल भी गया है। तो दोबारा से हम एक बार अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे फिर से। और अब ये बनाने के लिए रेडी है। तो चलते हैं गैस की तरफ। आप इसको chawal ke aate का चीला भी बोल सकते हैं। गैस पर हम रखेंगे कोई भी पैन। पैन को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। पैन जब गर्म हो जाए उसके बाद एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। सॉरी, रिफाइंड ऑयल डाला है हमने। आप इसको कोई भी तेल में बना सकते हैं, जैसे और बटर में भी बना सकते हैं, घी में भी बना सकते हैं, या जो भी तेल आप खाते हैं उसमें इसको बना सकते हैं। दो चम्मच हम इसमें डाल देंगे बैटर और इस तरीके से हम इसको फैला देंगे। और मीडियम फ्लेम पे हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक कि एक तरफ से इसमें गोल्डन कलर ना आ जाए। हमने इसमें चुकंदर डाला था, इससे इसमें काफ़ी अच्छा सा कलर मिलता है, जो कि देखते ही किसी को मुंह में पानी आ जाएगा। देखते ही इसको खाने का मन करेगा, देख करके ही।
क्योंकि चुकंदर में जो है पिंक पिंक सा कलर होता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। एक तरफ़ से ये सीख चुका है, जब ये एक तरफ़ से सीख जाएगा तो अपने आप ही ये पैन छोड़ देता है। तो इसको पलट देना है दूसरी तरफ़ और दोनों तरफ़ से हमें अच्छा अच्छे से सेक लेना है गोल्डन कलर आने तक। तो ये दोनों तरफ़ से ही सीख चुका है। आप इसको चाहे तो ढक करके भी पका सकते हैं या फिर खुले भी पका सकते हैं। तो ये अच्छे से सीख चुका है तो इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और सेम प्रोसेस से हम बाकी का भी हम चीला बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ हमने फिर से एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है और ये एक तरफ़ से सीख चुका है तो इसको भी हम पलट देते हैं। पलटने के टाइम थोड़ा सा इसको सावधानी से पलटे, नहीं तो ये टूट भी सकता है। तो ये भी रेडी हो चुका है तो हम इसको निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा सुपर टेस्टी नाश्ता बन कर के रेडी है और काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में और खाने में भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसको कोई भी चटनी के साथ खा सकते हैं या फिर केचप के साथ भी इसको खा सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है तो आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको काफ़ी पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।